नियुक को और से स्टाएं अज हम आपके लिए लाए हैं कि लोकी का भठा ये हैं हमारी एक यूनिक रैसीपी तो फ्रेंड मैं हूं प्रमिला'sreet sic रैसीपी में आपका स्वागत है तो चलिआ चलते हैं हम लोकी के भठो़ दाएं तो लोकी का भरता बनाने के लिए हमने लोकी को साफ करके धोकर छील कर इसको अच्छे से उबाल लिया है इसको हमने 2 से 3 सीटी इसको लगा लिया है और इसमें पानी है थोड़ा सा ही है इसको मैस कर लेते हैं और इससे पहले हमें करना है एक पैन को गरम करना है एक पैन को हमन कर दिदू प्याज के साथ में बैड़ेहां इसको भी मिलाखों असवार》 यह रूपनी थेल्ड मैं डाल देते में हम नमक करेंगे यह जिन्जर ले लिए इसको अपनी प्याज में डाल नेखे प्रफली चोप के आए इसको अपने प्याज में आड़ कर देते और इसको पकाएंगे पांच बिनट के लिए जब तक हमारा तमाटर अच्छी से पख नी जाता है इसको हम कवर कर देते हैं चैक कर लटे अपने टमाटर पख गए है हमारे यह देखिए टमाटर ने तेल छोड बढ़े हैं इसमें आप आप कर देखिए हम हाफ इस्पून से भी कम हल्दी पाउडर हाफ इस्पून करेंगे लाल मिश पाउडर बढ़े ज़निया पाउडर इन सब को अच्छे से में कर लेते हैं अपनी ग्यास की प्लीम को रखेंगे हम शीन पूरा हरा धनिया आड़ कर मिक्स करेंगे इसको और अपनी हम करेंगे याड इसको लोकी को अड़ करते हैं अपनी लोकी दाल देते हैं और इस लोकी को हम अच्छे से पहले मैस कर लेते हैं अपनी लोकी को हम इससे अच्छे से मैस कर लेते हैं घर में कई बारे बच्चे लोकी की सबजी नहीं खाते है और भी बड़े नहीं खाते हैं, तो आज हमने सोचा कि यह लोकी का भड़ता बनाया जाए, इससे किसी को पता भी नीच लेगा कि लोकी का भड़ता है, वन इस्पून हम टमयाटो कैचप अड़ करेंगे इसमें, इसके अच्छा टेस्ट लगेगा बच्चों को, और हम इसमें और करते हैं सामवरमसाला, वनिस्पून है यह, इसको एड़ कर दिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, इसमें, कसूरी मेती, क्रस्ट कर दो डाल देए, इसका टेस्टी चारगुना बढ़ जाता है, कसूरी मेती से, एक मिनत के लिए, हम अपनी को कईर अधम कर देत यह लिजिए तो लिजिए फ्रेंड्स हम इसको धनिये से गार्निश कर देते हैं हमारा तयार हो गया है भरता लोकी का तो प्लीज यह लिजिए आपको यह हमारी रेसिपी कैसी लगी है लोकी का भरता तो आप अपनी फैमिली को जरूर खिलाए हमारी वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजिए फ्रेंड्स और सस्क्राइज करना ना भूले बैल आइकन को जरूर प्रेस करिए जिससे कोई भी नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके तो तब तक के लिए मिलते हैं बाई बाई